Good morning children, how are you all? आज हम hindi सब्जेक्ट में ऐ मात्रा के शब्दों को दोहराएँगे। ऐ मात्रा जो होती है उसमें ऐ मात्रा से साउंड आती है ए, उसमें आपका मुंह थोड़ा बड़ा खुलता है ए। और जिन अक्षरों में या आ जाता है उससे पहले जो अक्षर होता है उसमें साउंड आती है ऐ। जिनमें जिन भी अक्ष शब्दों में या से पहले जो ऐ मात्रा आती है उसमें साउंड आती है ऐ। तो आज हम इन शब्दों को दोहराएंगे। हमने पहले भी कर लिए हैं ऐ मात्रा के शब्द और ऐ मात्रा का लेसन, लेकिन आज हम इन शब्दों को दोहराएंगे और आप लोग अपनी hindi नोटबुक निकालेंगे और उसमें डेट डालेंगे और ऐ मात्रा के शब्द मैम के साथ साथ रिवाइज करेंगे और लिखेंगे। Yes, take out your pencil and eraser. Yes, write down. प में देखो ए की मात्रा आएगी तो इसको हम क्या पढ़ेंगे? पै र पैर। राइट डाउन पै र पैर। गै स गैस, गै स गैस। बै ल बैल, बै ल बैल। सै र सैर, सै र सैर। तै र तैर, तै र तैर। पै सा पैसा, पै सा पैसा। थै ला थैला, थै ला थैला। मैं ना मैना, मैं ना मैना। शै ला शैला, शै ला शैला। कै सा कैसा, कै सा कैसा। जै सा जैसा, जै सा जैसा।
वैसा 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 वैसा। मैं ला मैला मैं ला मैला। फैला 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 फैला। सैनिक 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 सैनिक। देखो स में ऐ की मात्रा आ गई और न में छोटी की मात्रा। जब किसी भी अक्षर में छोटी ई की मात्रा लगती है तो उसमें साउंड आती है ई। जैसे न में छोटी ई की मात्रा डली तो क्या आया? सै नि क सैनिक। है रा न हैरान है रा न हैरान। मैं दा न मैदान मैं दा न मैदान। शै ता न शैतान शै ता न शैतान। तै रा क तैराक तै रा क तैराक। नैया नैया। मैम ने जब आपको ऐ की मात्रा बताई थी तो इसमें बताया था जहाँ पे भी या अक्षर आ जाता है उससे पहले जो ऐ की मात्रा आती है उसमें ऐ की साउंड आती है। जैसे न में ऐ की मात्रा डली तो इसको हम नै नहीं बोलेंगे, इसको हम क्या बोलेंगे? नई। क्या बोलेंगे इसको? नई। नई या नैया, भैया भैया, गई या गैया, गई या गैया। तो आपने मैम के साथ साथ ये सारे वर्ड्स लिखे हैं। अब आपको क्या करना है बेटा कि इन वर्ड्स की एक बार जो सारे वर्ड्स आपने लिखे हैं उनकी रीडिंग करेंगे, उसके बाद इसको किसी भी पेपर से या उससे हाइड करेंगे और इस पेज से स्टार्ट करके या नेक्स्ट पेज पे आप श्रुतलेख अपने लिखेंगे। आपके भैया दीदी या मम्मी पापा कोई भी आपको श्रुतलेख इन वर्ड्स में से बोलेंगे और आपको इस पेज पे या इस पेज से स्टार्ट करके कोई भी पंद्रह शब्द, कोई भी फिफ्टीन शब्द आपको इस वर्ड्स में, इन वर्ड्स में से लिखकर अपनी नोटबुक में लिखना है। तो श्रुतलेख is your homework. श्रुतलेख लिखेंगे आप कोई भी पंद्रह शब्दों का ऐ की मात्रा में से। तो ऐ की मात्रा आपको पता लगी बेटा, ऐ की जो मात्रा होती है उसमें ए की साउंड आती है, लेकिन अगर किसी भी ऐ की मात्रा के बाद या अक्षर आ जाता है, जैसे ये आया था, ये आया था और ये आया था, तो उसमें ऐ की मात्रा की साउंड हो जाती, जो ऐ की मात्रा होती है उसमें ऐ की साउंड आती है। और जो नॉर्मल व्यंजन है उसमें जब मात्रा डलती है तो ऐ की मात्रा से ए का साउंड आता है और ऐ मात्रा हम डालते हैं टू छोटे छोटे लाइंस डाल के उनको ऊपर से ऐसे टर्न कर देते हैं, वो होती है ऐ की मात्रा की पहचान। Thank you, have a nice day.